सब्सक्राइब कीजिए Asset Yogi चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट फाइनेंस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार मेरा नम मुकुल है और Asset Yogi में आपका स्वागत है जहां हम फाइनेंस की नॉलिज को लॉक नहीं अनलॉक करते हैं इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ Net Asset Value के बारे में जब आप किसी Mutual Fund में या फिर Unit Linked Insurance Plan होते हैं यूलिप्स होते हैं उसमें निवेश करते हैं या फिर आपकी Equity Linked Saving Scheme होती है ELSS होता है तो उसके अंदर आपको NAV कोट किया जाता है NAV मतलब Net Asset Value तो अब ये NAV होता क्या है इस पे काफी confusion हो जाती है लोगों को समझ में नहीं आता है कि NAV का exactly मतलब क्या है और हमारा पैसा grow हुआ ये हमें कैसे पता चलेगा तो इस वीडियो में हम यही NAV का concept पूरा detail में discuss करेंगे आप इस वीडियो को last तक जरूर देखेगा चलते हैं सीधा blackboard की तरफ अगर हम Net Asset Value की definition की बात करें तो ये value पर unit of a mutual fund या ULIP होती है तो as an investor जब भी आप कोई mutual fund खरीदते हैं या बेचते हैं तो आप NAV के price पे खरीदते हैं आप इसको एक तरीके से ये मन के चलिए share का जो price होता है अगर आप shares के अंदर directly invest करते हैं तो आप share price के उपर invest करते हैं mutual funds या ULIP के case में आप NAV के price पे invest करते हैं या उसी price पे बेचते हैं चलिए इसको हमें एक example से समझते हैं मन लिजे ये एक fund है और let's say इसके जो total assets है उनकी value पचास करोड रुपे है अब ये जो fund है पचास करोड रुपे कहीं न कहीं invest करेगा और उससे जो भी returns मिलेंगे वो आपको as an investor वापस करेगा तो अब जो इसके fund owners है वो या तो ये कर सकते हैं कि उन्हें खाली 10 ही unit release करनी पड़ेंगी लेकिन real life scenario में ऐसा नहीं होता है क्योंकि अब mutual fund को retail investors को attract करना है वो इस fund को multiple units के अंदर break कर देते हैं let's say ये 2 करोड units launch कर देते हैं 2 करोड units या फिर shares तो ये जो 50 करोड का amount है ये 2 करोड units या shares में divide हो जाता है और आप multiple units या shares खरीच सकते हैं तो अगर मैं यहाँ पर आपको example दूँ मान लीजे अगर आप किसी mutual fund में let's say XYZ कोई mutual fund है आप उसके अंदर let's say 25,000 रुपे invest करना चाहते हैं और let's say 25 रुपे net asset value है NAV एक unit की value जो है 25 रुपे है तो आप उसकी 1000 units खरीच सकते हैं simply यह है इसका मतलब तो आपको 25 रुपे की 1000 units मिल जाएंगी यह जो 25 रुपे है यही आपकी net asset value है तो अगर हमें इसे formula में calculate करना हो तो यह formula में कैसे calculate होता है net asset value is equal to assets minus liabilities मतलब यह जो 50 करोड रुपे है इसको basically यह जो fund है अलग-अलग जगया invest करेगा एक तो stocks के अंदर invest करेगा या फिर bonds के अंदर invest करेगा या फिर कुछ portion हो सकता है यह cash की form में रख ले फिर liabilities क्या होंगी इसकी जैसे आप इस fund को manage करने के लिए कुछ admin expenses होंगे, office expenses होंगे management की fees होगी वो आपकी liabilities हो गई तो जितना भी आपका assets minus liabilities divided by total number of units total number of units आपकी 2 करोड हो गई तो आपकी net asset value निकल के आ जाएगी तो basically assets हो गई आपके stocks plus bonds plus cash या फिर कहीं और invest करता है वो fund तो वो आप add कर देंगे तो चलिए example के लिए हम एक equity mutual fund का example ले लेते हैं जो खाली stocks के अंदर invest करता है और let's say ये खाली 2 ही stock में invest करता है let's say TCS के अंदर इस mutual fund ने let's say 25 करोड रुपे डाल दिये और let's say TCS के अलावा एक HDFC का भी stock खरीद लिया इन्होंने और HDFC के stock के अंदर इन्होंने 20 करोड रुपे डाल दिये तो 45 करोड यहां adjust हो गए और cash इन्होंने अपने पास 5 करोड रुपे रख लिया तो total assets आपके पास कितने हो गए 50 करोड के हो गए अब liabilities कितनी होंगी इस mutual fund की एक तो आपकी management fees लगती है फिर आपके कुछ claims होते है mutual fund के case में अगर कोई redemption claims आ गए किसी ने कहा कि भई मेरे को अपना पैसा वापस निकालना है तो वो claim पूरे करने होते है ULIP के case में आपके basically insurance claims भी आ जाते है तो वो एक तरीके से liability हो जाती है fund की अब हम इस case के अंदर खाली management fees की ही liability मान लेते है let's say 2% per annum की अगर इसकी liability है या फिर management fees है तो अब आपको per day calculate करनी है तो ये basically divided by आप 365 कर देंगे तो ये आपकी per day की fees आ जाएगी तो अगर हमें इसे 50 करोड के लिए calculate करना हो तो आप basically 0.02 divided by 365 into आप 50 करोड कर देंगे इसकी value आपकी आ जाएगी करीब करीब 27,400 रुपे तो अब हम quickly अपनी NAV calculate कर लेते हैं इसके इसके अंदर आपकी NAV जो होगी आप basically assets यहाँ पर 50 करोड के रखेंगे तो मैं यहाँ पर 50 करोड लिख देता हूँ फिर अब हम इसमें से minus कर देंगे यह liabilities तो यह हमारी liability हो गई management fees 27,400 रुपे minus हो जाएगी अब देखिए 50 करोड के सामने 27,400 रुपे एक दिन की fees बहुत ही कम है कोई खास matter नहीं करती है अब हम इसको divide कर देंगे total number of units से तो total number of units हमारी है 2 करोड राइट तो 2 करोड कर हम यहाँ पर डाल देते हैं तो यह जो हमारी NAV है यह निकल के आ जाती है करीब करीब 24.99 रुपी इसको मैं approximately 25 रुपे ही मान लेता हूँ basically यहाँ पे जो 27,400 की value है 50 करोड के सामने काफी negligible है तो हम सीधे सीधे 50 करोड को 2 करोड से भी डिवाइड कर सकते थे तो आपकी जो NAV की value है वो 25 रुपे आ गई तो अगर मान लीजे आप 25,000 रुपे इन्वेस्ट करते हैं तो आपको basically 1000 units a lot हो जाएंगी राइट तो इस तरीके से आप net asset value calculate कर सकते हैं अब हम देखते हैं कि हमारे returns कैसे calculate होंगे let's say after one year after one year जो basically आपके assets है let's say उनकी value ये जो TCS का stock है let's say 25 करोड से ये 35 करोड पहुँच जाता है markets काफी अच्छी चल रही है तो यहाँ पे आपका TCS की value हो गई 35 करोड रुपे और let's say HDFC का जो stock है वो 20 करोड की जगे 25 करोड का हो जाता है और आपने अभी भी cash का amount as it is maintain किया हुआ है तो let's say 5 करोड की यहाँ पे value हो गई तो ये आपकी HDFC की value हो गई ये आपकी basically cash component हो गया तो अब ये देखे मैं खाली आपको example यहाँ पे 2 stocks का दे रहा हूँ और cash का ये multiple stocks भी हो सकते है ये साथ में अगर आपने hybrid mutual fund के अंदर पैसा लगाया तो ये bonds भी हो सकते है तो assets की आपकी इतनी value हो गई units आपकी same ही रहेंगी और liabilities मैं negligible मान लेता हूँ management की जो fees है ये काफी कम है relatively 2% ही है खाली और हमने बाकी क्या भी liabilities 0 ही मान लिए है तो हम क्या करेंगे अपने net asset value अब कैसे calculate करेंगे आप ये पूरा का पूरा add कर लेंगे तो ये आगए आपके 65 crores value divided by आप 2 crores कर देंगे तो यहाँ पे basically आपकी net asset value basically 32.5 हो गई एक साल के बाद तो अब आपके basically returns कितने आए आपके जो 25,000 रुपे थे 25,000 आपकी units तो same ही रहेंगी तो आप basically 32.5 into 1000 units कर देंगे तो आपका जो 25,000 का amount था एक साल पहले वो अब basically बन गया 32,500 अब अगर आप एक साल बाद ये पैसा निकालते हैं तो आपको 32,500 रुपे मिलेंगे तो एक तरीके से आपको ये 30% returns मिल गए आपका पैसा 30% बढ़ गया तो ये हो गया basically आपका return on investment तो अगर मैं short में कहूं तो आपका जो NAV है वो एक तरीके से share का price है जैसे आप shares के अंदर invest करते हैं आप share का price देखते हैं अगर आप mutual fund या ULIP के अंदर invest करते हैं तो आप basically NAV का price देखते हैं और जब भी आप खरीदते या बेचते हैं किसी mutual fund या ULIP को अगर आप किसी दिन भी 3 बजे से पहले अगर आप खरीदते या बेचते हैं तो same day की NAV कंसेडर होती है 3 बजे के बाद अगर आप खरीदते या बेचते हैं तो उस दिन next day की NAV कंसेडर होती है तो इस बात का भी आप थोड़ा सा ख्याल रखिए तो मैं उमीद करता हूँ कि आपको NAV का concept एक दम से clear हो गया होगा तो इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको like और share ज़रूर कर दीजिए अगर आपके कुछ सुझाव है या आपको फीडबैक देना चाहते हैं इस वीडियो से related या इस चैनल से related तो आप नीचे comment कर सकते हैं मैं हर रोज इसी तरीके के finance और investment related interesting topics यहाँ पे इस चैनल पे share करता रहता हूँ तो आपने इस चैनल को अभी तक अगर subscribe नहीं किया है तो नीचे से subscribe करके अपने phone में bell icon को ज़रूर प्रेस कर लें जिससे आपको मेरे latest वीडियो का notification मिल जाए तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक सीखते रहिए कमाते रहिए और खुश रहिए